हेलो बच्चों, आज हम आपको कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान इकाई फर्स्ट स्थिर वैद्युतिकी के अंतर्गत पहला जो आपका चैप्टर है, वैद्युत आवेश एवं वैद्युत क्षेत्र के विषय में बताएँगे, जो क्या क्या इसमें आता है। आप लोग पूरी तरह से नोट्स बना लीजिए। नोट्स बना के बिल्कुल जिस तरह से मैं बताऊँ उस तरह से आप लिखते जाइए और उसको याद भी करते चलिए। चलिए हम अपनी टॉपिक पर चलते हैं। सबसे पहले देखिए दिया गया है वैद्युत आवेश एवं वैद्युत क्षेत्र। वैद्युत आवेश होता क्या है ये जानेंगे कि वैद्युत आवेश वैद्युत आवेश द्रव्य का वह गुण है जिसके कारण वह वैद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है तथा उनका अनुभव कराता है, वैद्युत आवेश कहलाता है। वैद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं, पहला धन आवेश, दूसरा ऋण आवेश। सजातीय आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, वह विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। आप लोग जानते ही हैं, प्लस प्लस हमेशा ही क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा। हमेशा हम वायर को प्लस और माइनस में ही करके रखते हैं, एक धन आवेश और एक ऋण आवेश। अब आवेश संरक्षण का नियम क्या है? आवेश न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। इसे केवल एक वस्तु से दूसरे वस्तु पर स्थानांतरित किया जा सकता है। आवेश का क्वांटीकरण, प्रत्येक आवेशित वस्तु पर आवेश एक निश्चित न्यूनतम आवेश का पूर्ण गुणांक होता है, जिसे मूल आवेश ई ई फॉर इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अतः किसी भी आवेशित वस्तु पर आवेश सदैव क्यू क्यू इक्वल प्लस या माइनस में रहेगा, एन इंटू ई, या तो वो प्रोटॉन रहेगा या तो वो इलेक्ट्रॉन रहेगा। ठीक है, ये आप लोग बिल्कुल नोट कर लीजिएगा और इसको फिर हम अच्छे से और समझाएँगे, लेकिन इसको याद जरूर कर लीजिएगा और समझ में भी आएगा ये। अभी तो डिफिनेशन ही है, हम आगे चलते हैं। इसके आगे हम पढ़ेंगे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को इसे प्रदर्शित करते हैं, जानती हैं। वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश के प्रति एकांक आवेश पर कार्यरत वैद्युत बल को उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहते हैं। हम लाइव क्लास भी लेंगे आप लोगों का, नेक्स्ट टर्म पर लाइव क्लास चलेगी आपकी। लाइव क्लास करने के बाद में लाइव भी रहेंगे और वीडियो भी आपको मिलेगी, ठीक है। लेकिन नोट्स बना लीजिए। वैद्युत क्षेत्र किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें अन्य आवेश उसके वैद्युत प्रभाव का अनुभव कर सकते हैं, वैद्युत क्षेत्र कहलाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट है कूलाम का नियम, इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से करिएगा और याद कर लीजिए। इस नियम के अनुसार दो आवेशित कणों के मध्य लगने वाले बल का मान कूलाम के नियम द्वारा दिया जाता है। इस नियम के अनुसार इस नियम के अनुसार अब ऐसे दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल, चाहे आकर्षण बल कहिए चाहे प्रतिकर्षण बल कहिए, आवेशों के गुणनफल के समानुपाती या अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी या दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात ये देखिए दो आवेश Q1 Q2 हैं, उन पर आकर्षण बल हमने नोटेट नोट किया हुआ है और दोनों के बीच की दूरी आर है। F is proportional to Q one Q two या F is inversely proportional to one upon R square. जब दोनों को कंबाइंड कर दिए हम तो मिला F is proportional to Q one Q two upon R square. F बराबर के लिखिए चाहे सी लिखिए, यहाँ Q one Q two upon R square, जहाँ सी या के कूलाम नियतांक है जिसका मान माध्यम पर निर्भर करता है। क्लियर है? ये बिल्कुल उसी तरह से जैसे आप लोगों ने क्लास नाइन्थ इलेवंथ में पढ़ा है न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का नियम, वहां पर आपका क्या होता था, दो पिंड होते थे जिनमें द्रव्यमान होता था, यहाँ पर आपके दो आवेश हैं और सब कुछ परिभाषा उसी तरह से है। या एफ बराबर वहाँ हम कैपिटल जी लिखते थे, यहाँ के लिखे हैं, या एफ बराबर वन अपान फोर पाई, इसको बोलते हैं एप्सिलॉन not. Epsilon not ये निर्वात में विद्युतशीलता होती है, Q one Q two upon R square, जहाँ one upon four pi epsilon naught का मान nine into ten to the power nine newton metre square प्रति कूलाम स्क्वायर होता है। जहाँ एप्सिलॉन का मान, एप्सिलॉन not का मान क्या होता है, आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस पे घात बारह ऋण बारह फैराड प्रति मीटर, जिसे निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं। हमने ये नोटेड नोट भी कर दिया है। आपेक्षिक विद्युतशीलता क्या होती है, इसे ई और स्मॉल are से डिनोट करते हैं। यार किसी माध्यम की निर्वात के सापेक्ष विद्युतशीलता को आपेक्षिक विद्युतशीलता कहते हैं। अर्थात ई आर बराबर ई अपान ई जीरो या ई बराबर E R into E zero, इसका फार्मूला है। आपेक्षिक विद्युतशीलता का मान माध्यम पर निर्भर करता है तथा अलग-अलग माध्यमों के लिए इसका मान अलग-अलग होता है। निर्वात के लिए इसका मान न्यूनतम तथा धातुओं के लिए इसका मान सर्वाधिक या अनंत होता है। ये इसका फार्मूला है कि ई जो आपेक्षिक विद्युतशीलता का मान है वो एक से बड़ा या एक के बराबर या फिर अनंत से छोटा या अनंत तक हो सकता है। नोट में यहाँ लिख लेंगे हम कि जल की जल की परावैद्युतांक होती है इक्यासी। क्लियर है? इक्यासी होती है जल की परावैद्युतांक। निर्वात में बल का मान प्रबल होने के कारण ठोस अवस्था में उपस्थित होता है, परंतु इसे <clears throat> इसको जल और एन में जब घोलते हैं तो हमको एन ए प्लस यानी सोडियम प्लस तथा क्लोरियम क्लोरीन ऋणात्मक आयनों के मध्य लगने वाले बल का मान एक बटे इक्यासी गुना अधिक हो जाता है। अतः एन ए सी एल जल में घोल देने पर एन ए प्लस व सी एल माइनस आयनों में विभक्त हो जाता है, क्योंकि बल का मान अत्यंत दुर्बल होता है। नोट हमेशा ध्यान रखिएगा, कूलाम का नियम निम्न परिस्थितियों में लागू कर सकते हैं, केवल यही परिस्थितियां होनी चाहिए। पहला, आवेश जो हो बिंदुवत हो, दूसरा जो आवेश हो वो स्थिर हो। आवेश के मात्रक की चर्चा कल हम करेंगे, हो सक अगले टर्न पर, और अगले टर्न पर मैं आपको जो पढ़ाया हूँ इसको इसको एक बार लाइव पूरा पूरी अच्छे प्रकार से समझा देंगे। इसको नोट करे रहिएगा आप लोग, इसको जब ब्लैक बोर्ड में एक एक करके समझा देंगे, उसके बाद आवेश के मात्रक पर चलेंगे। हाँ, यहाँ पर जो हमने आपको ये बताया, ये धातुओं के लिए सर्वाधिक, हम इसको आपको कई धातुओं को लेकर, जल को, पारा को, सबको लेकर सबका मान बताते हुए समझाऊंगा। ये लाइव क्लास में मैं आपको समझा दूंगा सही से। लेकिन ये नोट्स बच्चों बनाए बना लीजिए, बड़ा ही उपयोगी नोट्स रहेगा। और हम अपनी पढ़ाई को बंद नहीं कर सकते हैं, परिस्थिति भले ही विषम हो, येन केन प्रकारेण हमको अपने कार्य को करना है तो करना है। नहीं हो पा रहा है तो वीडियो के माध्यम से, लाइव क्लास के माध्यम से हम अपनी क्लास सुचारू रूप से चलाते रहेंगे। ओके बच्चों, धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही।